हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे ड्राई कफ सिरप के बारे में, यानी सूखी खांसी वाली सिरप्स के बारे में, जिसके लिए आज हमने लिया है Topex DX syrup को। ऐसे ही और कई सिरप्स आते हैं जैसे कि Benadryl D R, Grilinctus and tusQ-D वगैरह, जिसमें ये साल्ट होते हैं वो ड्राई कफ सिरप होते हैं। और अगर हम कंपोजिशन की बात करें तो ईच फाइव एम एल में, यानी कि हर पाँच एम एल में होता है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड दस मिलीग्राम एंड क्लोरफेनिरामाइन माइलेट होता है दो मिलीग्राम। और किसी किसी सिरम्स में और भी कई साल्ट होते हैं जैसे कि Grilinctus में होता है गुआफेंसिन पचास मिलीग्राम एंड अमोनियम क्लोराइड साठ मिलीग्राम। अगर हम इन कंपोजिशन के यूज़ के बारे में बात करें, जो डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन हाइड्रोब्रोमाइड है, इसका यूज़ किया जाता है बलगम को बनने से रोकने के लिए, ये बलगम को बनने से ही रोक देता है। और जो क्लोरफेनिरामाइन माइलेट है ये एंटी एलर्जी जैसा काम करता है। और जो गुआफेंसिन है वो जो बलगम को है वो मेल्ट कर देता है, पिघला देता है, जो बना हुआ बलगम होता है उसको पिघला देता है। और जो अमोनियम क्लोराइड है वो एज अ एक्सपेक्टोरेंट काम करता है, जो बलगम है उसको एक्सपेल आउट करने में मदद करता है। सो ये होता है साल्ट्स का यूज़। और अगर हम बात करें इसके डोजेस के बारे में तो एडल्ट के लिए पाँच एम एल चार टाइम, एडल्ट पाँच एम एल दिन में चार बारी ले सकते हैं। और जो चिल्ड्रन है वो छः साल से ऊपर के वो ढाई एम एल ले सकते हैं चार टाइम। और जो दो से छः साल के बच्चे हैं उनके लिए होता है one point twenty five M L चार टाइम। सो ये होती है डोज़। और आप बात करते हैं इन ड्राई कफ सिरप के अदर यूजेस के बारे में, प्रिकॉशन और साइड इफ़ेक्ट और कुछ दूसरी महत्वपूर्ण जानकारी के बारे में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल, ये ड्राई कफ सिरप सूखी खांसी के साथ साथ जुकाम और गले की खराश को भी ठीक करती हैं। इस Topex DX syrup को ओजोन कंपनी ने बनाया है और एल्ड्रिल को एल्कम कंपनी ने और Grilinctus को एसटीपी फार्मास्यूटिकल कंपनी ने बनाया है। और ये सिरप शुगर फ्री भी आती हैं। और ये जो मेरे पास है ये तो फिजिशियन सैंपल है, तो इस पर एमआरपी नहीं है। बाकी और सारी डिटेल है, मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस नंबर है, बैच नंबर है और मैन्युफैक्चरिंग डेट है जो कि नौ उन्नीस को बनी है और एक्सपायरी डेट है जो कि आठ दो हज़ार इक्कीस तक है। और अगर हम इसकी वॉल्यूम की बात करें क्वांटिटी की, तो सौ एम एल होती है नॉर्मली, जिसकी अधिकतम कीमत होती है सत्तर से सौ के बीच में होती है। और अब बात करते हैं प्रिकॉशन और साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो प्रिकॉशन तो ये है कि प्रेगनेंसी में डॉक्टर से पूछ के लेना चाहिए और अल्कोहल के साथ कभी नहीं लेना चाहिए। और छोटे बच्चों की जो डोज़ है वो भी डॉक्टर से पूछ के लेनी चाहिए। और बाकी साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो साइड इफ़ेक्ट कुछ खास होते नहीं हैं, थोड़े बहुत होते हैं, जैसे कि डेजिनेस, सुस्ती आ सकती है, नोजिया, जी मतला सकता है, ये जो कि सारी दवाइयों के होते हैं। बाकी कुछ और है, स्टोरेज है, स्टोरेज है, कूल एंड ड्राई प्लेस में रखना चाहिए और यूज़ करने के बाद टाइट बंद करके रखना चाहिए और बच्चों की पहुंच से दूर रखनी चाहिए। बस यही है। So guys, thanks for watching this video. अगर आपको ये video अच्छी लगी तो video को लाइक करें, शेयर करें एंड channel को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में।